आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, सेक्शन 16(4 के नोटिस आ रहे हैं और बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। अगर मैं आपको एक नोटिस दिखाऊं कि एक गलती की वजह से क्लाइंट को जो नोटिस आया है वो आया है 4 करोड़ 2 लाख रुपए का, और अभी इसमें इंटरेस्ट नहीं है। 4 करोड़ 2 लाख रुपए पे अगर इंटरेस्ट लगाएंगे तो ये नोटिस का अमाउंट बैठ जाएगा 7 करोड़ रुपए का। अब सर क्लाइंट ने ऐसी क्या गलती कर दी जो उस पर 7 करोड़ का नोटिस आ गया, और 7 करोड़ के नोटिस का रिप्लाई कैसे करें, इस बात को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। क्लाइंट से गलती सिर्फ इतनी हुई थी कि उसकी जो रिटर्न्स थी अप्रैल 18 से लेकर मार्च 19 तक की, उसकी ड्यू डेट थी 20 अक्टूबर 2019 और उसने 1.5 महीना लेट फाइल करी, मतलब कि 10 अक्टूबर 2019 को, और उसे नोटिस आ गया कि भाई 4 करोड़ का आईटीसी रिवर्स कर दो और साथ में विद इंटरेस्ट कर दो एज पर सेक्शन 50। अब क्या ये 16(4 का नोटिस वैलिड है? अगर वैलिड है तो क्या हमारे को 7 करोड़ रिवर्स करना पड़ेगा? और अगर ये इनवैलिड है तो नोटिस आ क्यों रहे हैं? और अगर वैलिड है तो इसका रिप्लाई कैसे करें? अगर आप ये सारी चीज़ें सीखना चाहते हैं तो हमने GST का लाइव कोर्स लॉन्च करा है, जो कि हमारा 19 फरवरी से शुरू हो जाएगा। जूम ऐप पे कराएंगे इस कोर्स को पूरे ऑल ओवर इंडिया में। तो अगर आपने अभी तक इसका रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है तो मात्र 5500 में है, जिसमें लगभग 80 से 100 घंटे का कोर्स कराएंगे। तो हमारी टीम से, ठीक है, डिस्कस करके आप इसमें रजिस्ट्रेशन करा लो। बात करते हैं कि नोटिस का रिप्लाई दिया क्या फिर हमने जी। जब नोटिस ये था कितने का जी, 4 करोड़ रुपए का, और इंटरेस्ट लगा के 7 करोड़। अगर आप नीचे से ही देखें इसका रिप्लाई तो हमने क्या चीज़ बोली कि भाई जो आप हमसे डिमांड कर रहे हो 4 करोड़, हमारी पूरे साल का प्रॉफिट ही 3 करोड़ रुपए है, और अगर आप हमसे 4 करोड़ रुपए मांग लोगे आईटीसी रिवर्सल के विद इंटरेस्ट 7 करोड़, तो हमारी तो कंपनी लॉस में चली जाएगी, ठीक है ना, बिजनेस ही लॉस में चला जाएगा, हम कैसे करेंगे। और हमारा जो आईटीसी है वो 18% की आइटम परचेज करते हैं हम, और प्रॉफिट है 4%, और अगर आपने 18% का आईटीसी हमारा डिसअलाउ कर दिया तो हमारी कंपनी 14% के लॉस में चली जाएगी। तो पहली बात, ये नोटिस वैलिड हो सकता है एज पर सेक्शन 16(4, बट ये नोटिस लॉजिकल नहीं है।
जब ये NOTICE हाई कोर्ट में जाएगा, जब ये NOTICE सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, तो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट लॉ के साथ साथ उसका लॉजिकल पना भी देखेंगे कि भाई ये लॉजिक है या नहीं है। और मैं आपको बताता हूँ इसके रिप्लाई में हमने क्या दिया, ठीक है। इसके रिप्लाई में हमने दी सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट जो कि भारती एयरटेल के केस में है। सर इसमें आपने क्या बताया भारती एयरटेल के केस में सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट? भारती एयरटेल का जब आप केस पढ़ोगे जिसमें सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, उसमें इन्होंने क्या लिखा हुआ है कि भाई अगर आपको आईटीसी लेना है तो आईटीसी जो आप लेते हो, जो रिकॉर्ड्स आप मेंटेन करते हो, जो रजिस्टर्ड पर्सन, वो itself reveal about the eligibility to credit. मतलब कि सुप्रीम कोर्ट ये कह रहा है कि भाई जो आपने अपनी बुक्स में आईटीसी क्लेम कर लिया इनवॉइसेस के बेसिस पर, वो ठीक है। भाई अगर आपने रिटर्न्स में थोड़ा सा डिले करा तो इसका ये मतलब नहीं है कि तुम्हारा आईटीसी ही डिनाई कर दिया जाएगा, क्योंकि सिर्फ 16(4 में लिखा है, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट की जो ये एयरटेल की जजमेंट है, आप इसे यहाँ पर कोट कर सकते हो कि भाई जब हमने आईटीसी क्लेम कर लिया अपनी बुक्स में, किसमें क्लेम कर लिया? अपनी बुक्स में। यहाँ पर हमने इस चीज़ को लिखा है कि भाई हमने आईटीसी अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट में क्लेम कर लिया, जिसे एक चार्टर्ड अकाउंटेंट ने साइन भी कर दी बैलेंस शीट, हमने आरओसी में भी बैलेंस शीट सबमिट कर दी, तो it means ITC तो क्लेम करा है ना हमने। रही बात जो 3B है वो डिले सबमिट हुई, ठीक है। डिले सबमिट होने के अपने रीजन है भाई। जब डिले सबमिट हुई वो जो हमारी 3B थी, तो अगर आप याद करोगे एडफर्ड टेक्नोलॉजी का केस है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भाई अगर किसी ने ट्रान 1 लेट फाइल करा या ट्रान 1 गलत फाइल करा तो ऐसा थोड़ी आप उसका आईटीसी ही मना कर दोगे। सुप्रीम कोर्ट ने 5 सालों बाद इस चीज का संज्ञान लिया और बोला कि भाई नहीं, ट्रान 1 का एक मौका और दो, क्योंकि ट्रान 1 में आईटीसी मिलना है और आईटीसी जो है किसी भी व्यक्ति का कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। अब आप कहोगे सर कॉन्स्टिट्यूशन में तो ये बात नहीं लिखी, लेकिन जब आप कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 14 पढ़ते हो, जब आर्टिकल 19(1)(g) पढ़ते हो, वहां पर आईटीसी वर्ड नहीं लिखा होगा, ये बात मुझे पता है, ठीक है ना। तो वहां पर लेकिन इन आर्टिकलों को जब आप पढ़ोगे जो कि इस सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट में यूज किए गए, तो वहां पर सिंपल लिखा हुआ है कि भाई आपका जो राइट है वो डिनाई नहीं किया जा सकता। किस वजह से डिनाई नहीं किया जा सकता? कि भाई आपने मेयरली एक रिटर्न गलत या एक रिटर्न लेट फाइल करी। तो यहां पर इन्होंने अपनी इस जजमेंट में भी इस बात को लिखा है कि भाई यहां पर अगर आप लेट फाइल कर रहे हो, ठीक है ना, तो यहां पर जो आप ट्रान 1 लेट फाइल कर रहे हो या आपने 3B late file करी, तो आपने वॉयलेशन तो करा, लेकिन किस चीज़ का वॉयलेशन करा? आपने एक प्रोसीजरल वॉयलेशन करा कि भाई आपका एक प्रोसीजरल लैप्स था, आपने उसे वॉयलेट कर दिया, तो इस वजह से आपका आईटीसी डिनाई नहीं होना चाहिए। तो ये वाली बात सुप्रीम कोर्ट ने बोली। तो भाई जब आप मुझे ट्रान 1 का आईटीसी दे रहे हो, ठीक है ना, जब आप मुझे ट्रान 1 का आईटीसी दे रहे हो, जब मैंने डिले कर दिया, तो आप मुझे 16/4 का आईटीसी क्यों नहीं दे रहे? क्योंकि आपने 17-18 में तो डेट बढ़ाई थी ना उसकी, तो 18-19 में क्यों नहीं बढ़ाई? या 18-19 में GST लॉ इतना पुराना हो गया, ठीक है ना, कि 18-19 में इतना पुराना हो गया कि अब हमें डेट बढ़ाने की जरूरत ही नहीं पड़ी। तो अगर आप ये सारे जो भी नोटिस आ रहे हैं इसमें ये मेंशन करोगे, और अभी गुजरात हाई कोर्ट में ये पेंडिंग है कि 16/4 पर क्या होगा, तो मेरा सजेशन ये है कि आप इसका रिप्लाई जरूर दें, जिसमें आप भारती एयरटेल की जजमेंट को डालें, और जो ये मैंने आर्टिकल बताए हैं, ठीक है, ये भी आप इसमें डालें, और इसमें जो ये ट्रान 1 वाला सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है आप इसमें इसे भी मेंशन करें। इसके अलावा इसमें आप और क्या मेंशन कर सकते हैं? आप इसमें मेंशन कर ये सकते हैं कि भाई जो हम 3B file कर रहे थे, आप इस चीज़ को समझो, जो हम 3B file कर रहे थे तो हर व्यक्ति 3B time से फाइल करना चाहता है, लेकिन कई बार मजबूरी हो जाती है। सर क्या मजबूरी हो जाती है 3B time से ना फाइल करने की? भाई मजबूरी ये हो जाती है कि मुझे टैक्स की पेमेंट करनी है, और टैक्स की जब मैं पेमेंट करने जा रहा हूँ मेरे पास उस टाइम पर कैश नहीं है, ठीक है ना, मेरे बिजनेस में कैश क्रंचीज है, तो अगर मेरे को कैश की शॉर्टेज है तो 3B तो फाइल करने दो भाई, भाई टैक्स बाद में दे दूंगा, मेरी रिटर्न को इनवैलिड कर देना, लेकिन आईटीसी तो मुझे लेने दो। अब मुझे टैक्स की पेमेंट करनी है 10 लाख रुपए, हो सकता है मेरे बिजनेस में ना हो, आईटीसी है 2 करोड़ का, तो चोरी करके लाऊं क्या भाई? मैं इंटरेस्ट दे रहा हूं, बात खत्म, तो मेरे को आईटीसी तो दो। लेकिन 3B में ऐसा सिस्टम है ही नहीं, वो कहता है बिना टैक्स की पेमेंट के हम तुम्हें फाइल ही नहीं करने देंगे। तो ये सिस्टम ही अपने आप में गलत है। जो 3B आप लेकर आए हो ये सिस्टम ही अपने आप में गलत है। मैं तो 3B time से फाइल करना चाहता था, और जो ओरिजिनल लॉ था उसमें आपने बोला भी था कि भाई GSTR 3B आप इनवैलिड फाइल कर सकते हो बिना टैक्स की पेमेंट के, लेकिन आईटीसी तो ले ही सकते हो। तो जो ओरिजिनल लॉ था उसे आपने चेंज कर दिया बैक डेट से, तो 3B को रिटर्न बना दिया बैक डेट से, जबकि गुजरात हाई कोर्ट ने बोला था कि 3B return नहीं है, लेकिन आपने बैक डेट से चेंज कर दिया। तो जब भी लॉ बैक डेट से चेंज होगा और वो असेसी के अगेंस्ट होगा तो वो वैलिड नहीं होगा।
तो जब मैं 18-19 की बात अगर करूं तो उस टाइम पर तो यही क्लियर नहीं था कि ये 3B return है या नहीं, क्योंकि गुजरात हाई कोर्ट ने मना कर दिया था। तो जब 3B return है ही नहीं, जब 3B return है ही नहीं तो भाई मेरी ड्यू डेट क्या बन गई? मेरी तो GSTR 9 की ड्यू डेट बन गई ना 31 दिसंबर, तो मैं 31 दिसंबर तक तो ITC ले सकता हूं। और जब मैंने अपनी 9-9C file करी तो जो मेरे चार्टर्ड अकाउंटेंट साहब है उन्होंने भी मुझे नहीं बोला कि भाई ITC आपका इनवैलिड है, हम आपको नहीं देंगे, उन्होंने भी अपनी रिपोर्ट में नहीं लिखा। तो जब एक CA साहब ही ये मना कर रहे हैं कि भाई इसमें कोई दिक्कत नहीं है, या तो वो अपनी रिपोर्ट में लिखते कि भाई आपने 16/4 के बाद लिया है, उन्हें उस पर एक क्लोज तो डालनी चाहिए थी, और 4 करोड़ का ITC है, इससे तो कंपनी की गोइंग कंसर्न में भी दिक्कत आ सकती है। तो जब ऐसी क्लोज हमारे चार्टर्ड अकाउंटेंट साहब ने ही नहीं डाली तो हमें एज ए लेमैन कैसे पता होगा कि 3 साल बाद आप हमसे ITC reverse कर लोगे। तो ये सारी चीज़ें आपको इसमें लिखनी है। दूसरी चीज़ भाई, जब मैंने 3B file करी, लेट फाइल करी, तो मैंने 1,20,000 रुपये की लेट फीस भी तो दी, और साथ में मैंने सेक्शन 50 से इंटरेस्ट भी दिया। तो जब मैं लेट फीस पे कर देता हूं तो एक 2010 की जजमेंट है कलकत्ता हाई कोर्ट की, वो कहता है भाई लेट फीस पे कर दी तो जो तुमने गलत करा वो एक तरीके से रेगुलराइज हो गया, क्योंकि तुमने लेट फीस तो ले ही ली। अब आप ये नहीं कह सकते ना कि लेट फीस तो सेक्शन 47 में ली है रिटर्न लेट फाइलिंग के लिए, और आपको ITC reverse करना ही पड़ेगा 16/4 में। तो यहां पर आप ये वाला पॉइंट भी इसमें मेंशन कर सकते हो। और जब मैंने सेक्शन 16(2) की कंडीशन सेटिस्फाई कर दी सारी की सारी, तो आप 16/4 की वजह से मेरा 4 करोड़ का ITC मेरा डिनाई नहीं कर सकते। हाँ, लॉ में लिखा है पर लॉजिकल नहीं है लॉ। और जब लॉ लॉजिकल नहीं होगा, क्योंकि मैंने वहां पर क्लियर तो नहीं लिखा, अगर मेरा बुक्स में मैंने ITC claim कर लिया तो क्लेम तो हो ही गया ना एयरटेल की जजमेंट के हिसाब से। तो ये सारे पॉइंट्स अगर आप बनाकर देते हो, ठीक है ना, तो आपके फेवर में डिसीजन आने के चांसेस हैं। आप मेरी बात को समझ रहे हो कि भाई आपने 17-18 की तो 10 बार ड्यू डेट बढ़ा दी GSTR 9 की भी, 18-19 की आप 16/4 की डेट नहीं बढ़ा रहे, ऐसा कैसे हो सकता है? तो यहां पर गवर्नमेंट को कुछ ना कुछ अपने आप या तो 16/4 की टाइम लिमिट बढ़ानी चाहिए, नहीं तो जब तक गुजरात हाई कोर्ट का जजमेंट नहीं आ जाता तब तक मेरा मानना है कि भाई आपके फेवर में डिसीजन आ सकता है, ठीक है। हालांकि पूरे ऑल इंडिया में किसी ने अभी तक आपके फेवर में डिसीजन नहीं दिया और ना ही मिलेगा। कहां तक नहीं मिलेगा? ट्रिब्यूनल तो है ही नहीं, अपील तक नहीं मिलेगा।
लेकिन हाई कोर्ट तो इस चीज़ में लॉजिकल चीज़ों को समझेगा और आपको यहाँ पर दे देगा रिलैक्स, क्योंकि अगर आईटीसी नहीं मिला तो बिजनेस ही लॉस में, बिजनेस मॉडल ही खत्म। 4% का प्रॉफिट है, 18% का आईटीसी है, तो ये तो आईटीसी आपको देना ही पड़ेगा। आप सिर्फ एक टाइम लिमिट लिखकर इस आईटीसी को डिनाई नहीं कर सकते। अगर आप मेरी बात से सहमत है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर इस बात को बताना कि अगर ट्रान 1 का आईटीसी मिलेगा तो इसका क्यों नहीं मिलेगा। ट्रान 1 का तुम 5 साल भी देते हो, क्योंकि वहां पर टाइम लिमिट रूल्स में लिखी हुई है, यहां पर सेक्शन में लिखी हुई है, तो इस वजह से आप आईटीसी नहीं दोगे। तो ये मेरे हिसाब से गलत है। तो यहाँ पर आपको इस चीज़ को समझना चाहिए कि अगर आपको कोई ऐसा नोटिस आ रहा है, ठीक है ना, अगर आपको ऐसा कोई नोटिस आ रहा है तो आप यहाँ पर पूरा डिटेल्ड में उसका रिप्लाई दे, ठीक है ना, डिटेल्ड में उसका रिप्लाई दे, जिससे कि आपको आईटीसी प्रॉपरली मिल जाए। ठीक है, आशा करता हूँ ये वीडियो अच्छी लगी होगी आपको। और अगर इसी तरह के रिप्लाई बनाना सीखना चाहते हैं तो आप हमारा GST का लाइव कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। और हाँ, एक खुशखबरी आप लोगों के लिए और है कि हमने CA इंटर का भी GST income tax का बैच शुरू कर दिया है। तो अगर कोई आपके नॉन में, रिश्तेदारी में CA इंटर का बच्चा है तो हम उसे भी पढ़ाएंगे, तो वो हमसे क्लासेस ले सकता है अपने नवंबर अटैम्प्ट के लिए, मई अटैम्प्ट के लिए, जिससे कि वो उन क्लासेस को पढ़कर अच्छे नंबर ला सके। इस वीडियो को यहीं पर क्लोज करते हैं। आपने इस वीडियो को देखा, इसे लाइक करा, इसके लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, जहाँ तक कि ये वीडियो है गवर्नमेंट तक भी जाए। जो मेरी अपील है गवर्नमेंट की कि 16/4 को 18-19 के केस में कुछ रिलैक्स मिलना चाहिए, वो गवर्नमेंट भी इस चीज़ को समझे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.